बिहार के मान्यम मुख मंतरी नितीश कुमार ने बिहार के 94 लाक परिवारों को 2-2 लाक रुपे मुप्त देने की घोसना की है और इसी के साथ बिहार सरकार ने ये भी घोसना की है कि आने वाले 5 सालों में इन 94 लाक परिवारों को 2-2 लाक रुपे की जो मदद की जाएगी इस उस पर कुछ लोगों का कहना था कि ये fake news है, तो इसलिए हम आपको सबसे पहले विहार के मुख्मंत्री नितीश कुमार द्वारा विधान सभा में दिये गए भासन को सुना देते हैं, उनके ब्यान को सुना देते हैं, उसके बाद आपको यकीन हो जाएगा कि विहार के मुख कोई रोजगार नहीं अब आप सुच लिए को रोजगार नहीं उनके लोगों के पास जो कुछ भी है आप इतने लोगों के पास पूइ wrong नहीं तो उनको तो कुछ बदत करना है न भैं कि हम को यही कह रहें एक चीज solids कि की आप उसके लिए जो कुछ भी किया सकता है, 2,00,000 रुपए तक की रासी किस्तों में उपलब करा जेगे, मने मुफ्त में उनको 2,00,000 रुपया का मदद दिया जाएगा हर परिवार को ताकि कोई कोई काम करो, जितने लोग भी हैं, अपर कास्तों तक कोई हो, तो जितने भी हैं 94,00,000 गरीब परिवार, इन सब के लिए हर परिवार को कम से कम 2,00,000 रुपया राज्य सरकार की तरफ से उसको बदद की जाएगी, ताकि वो कोई न कोई काम करना जुरू करें अपनी खावर को, दरसल बिहार सरकार, बिहार के 94,00,000,000 गरीब परिवारों को, जिनकी इंकम 6,000,000 रुपय से कम है, उन सबी को 2,00,000,000 रुपय मुपत में देने जा रही है, और ये पैसा लोटाना नहीं पड़ेगा, इस पैसे से वे अपने रोजगार के बेवस्था कर स रखते हैं, और बिहार के मन्य मुखमंत्री नितीश कुमार द्वारा विधान सवा में किये गए बादे को और भासन को आप लोगों ने जरूर सुन लिया होगा, आपको बताते चले कि जब हमने यह रिपोर्ट अपने बिहारी प्रिंस चैनल पर प्रसारित की थी, तो बाद में इसके बारे में कहा गया कि यह जुमला है, लेकिन बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार ने भरे विधान सभा में इसकी घोसना की है, और इसके लिए बताया गया है कि पाच साल के अंदर धाई लाख करोर रुपे खर्च किये जाएंगे, इसके लिए बजट अल तो यह घोसना जरूर कर दी है, और इस घोसना के बाद बिहार में लोक सभा चुनाब जो है, वो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लिए काफी मुश्किल होने वाला है, बिहार में 40 सीटे हैं, और 400 सीटों पर जिस परकार से मुखमंत्री नितीश कुमार ने विधान सभ मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि 2-2 लाख रूपे मिलने के बाद फिर से 400 सीट जितना परधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लिए काफी मुश्किल भड़ा होगा, हलाकि ये भी कहा जा रहा कि ये जुमले बाजी है, बाद में होना जाना कुछ नहीं है, लेकिन देखना बाक मुख मंत्री नितीश कुमार ने जो भरे विधान सभा में 2-2 लाख रूपे देने की घोषना की है, क्या वो दे पाएंगे या फिर नहीं दे पाएंगे, इसी के साथ साथ आपको ये भी बताते चले कि दरसल मुख मंत्री नितीश कुमार ने एक घोषना और भी की है, वो जड़ा जान लिजे, बताया जा रहा कि बिहार सरकार अगले पाच बरसों में गरीब परिबारों पर धाई लाख करोर रूपे खर्च करेगी, इसमें राज के 94 लाख गरीब परिबारों को 2-2 लाख देने के अलाबा, जमीन के लिए आवास हिन परिबारों को घर बनाने के चालीस हजार रूपे प्रती परिबार एक मतलब अलग से दिया जाएगा, वहीं परदेश में 2 करोर 76 लाख परिबार हैं, इन में से 69.13 परिबार के पास पक्का मकान हैं, जबकि 63,850 परिबार अवास हिन हैं, जिन के पास रहने के लिए घर भी नहीं है, और इन परिबारो को जो परदान मंत्री आवास योजना के तहट जो रासी मिलती है, उसमें 40,000 रूपया एक्स्टरा बिहार सरकार की तरफ से दिया जाएगा, वहीं बताया जा रहा कि हर साल 50-50,000 करोर रूपय खर्च करने की भी घोजना की गई है, राज्य सरकार इसकी कार्ज योजना बना रही है, हलाकि इसके लिए मुख्मंत्री निकीश कुमार ने किंद्र सरकार से भी मदद मांगी है, और किंद्र सरकार से एक बार फिर से बिहार को विशेश राजिक का दर्जा देने की मांग की गई है, सारे मुद्दों पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, अपनी प्रतिक्र या देना मत बुलिएगा जुरे रहे हमारे साथ जैहिन जैभार।